आज हमारे पास है tarbull vibe 340 neckband. ये जो नेक बैंड है 1500 रुपये के अंडर में आ जाता है। मेरा नाम है तन्मय, आप देख रहे हैं tech unique. Let's start the video. आप देख सकते हैं ये है मेरा अमेज़न का पैकेज। अब गाइस इसमें जो है दो नेक बैंड्स हैं, मैंने दोनों नेक बैंड्स बाई कर लिए थे। tarbull के जो दो नेक बैंड्स आए हुए हैं। तो अब सबसे पहले जो है यहाँ पे कट कर लेता हूँ मैं इसको। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये दोनों नेक बैंड है। यहाँ पे ये है वाइब अपना जो देख सकते हैं ये है 5 340 और ये है दूसरा वाला जो कि है 390 शायद। तो इसको रखते हैं साइड में। सबसे पहले अपन यहाँ पे करेंगे vibe 340 का अनबॉक्सिंग। तो ये आप देख सकते हैं ये है tarbull 340 का बॉक्स। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है मेड ऑफ मोर, यहाँ पे लिखा हुआ है clear sound and extra bass, यहाँ पे लिखा हुआ है clear sound and extra bass. Up to 30 hours का जो है आपको यहाँ पे प्लेबैक टाइम देखने को मिल जाएगा। साथ में जो यहाँ पे आप दो डिवाइस को पेयर कर सकते हैं, मतलब इसमें जो है डुअल कनेक्टिविटी देखने को मिल जाता है। जल्दी से जो है इसका मैं जो है यहाँ पे सील है उसको कट कर लेता हूँ। ये हो गया सील कट। तो आप देख सकते हैं ये है नेक बैंड tarbull का vibe 340। यहाँ पे आपको एक एक्सेसरी पाउच देखने को मिलता है। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है एक यूज़र मैनुअल, साथ में आपको देखने को मिल रहा है एक माइक्रो यूएसबी का पोर्ट। इसका मतलब ये है कि इसमें माइक्रो यूएसबी पोर्ट देखने को मिलता है इस नेक बैंड में। ये थोड़ी सी ख़राब बात है। यहाँ पे एक्स्ट्रा ईयर टिप्स आपको देखने को मिलता है जो कि यहाँ पे ब्लू कलर के देखने को आपको मिल जा रहे हैं। और ये है इनका रिव्यू कार्ड, जहाँ पे जाके आप जो है रिव्यू वगैरह दे सकते हैं प्रोडक्ट को। तो इन सब चीज़ को रखते हैं साइड में। एक बार नेक बैंड को जल्दी से बाहर निकाल लेते हैं। ये आप देख सकते हैं ये है नेक बैंड। यहाँ पे नेक बैंड को रखते हैं साइड में, बॉक्स को भी रख लेते हैं साइड में, देख लेते हैं नेक बैंड को। ये आप देख सकते हैं नेक बैंड जो है यहाँ पे पूरा प्लास्टिक का बना हुआ है। जो मॉड्यूल यहाँ पे दिया गया है लेफ्ट साइड में, इसमें जो है आपको काफ़ी सारे बटन्स वगैरह देखने को मिल रहे हैं। काफ़ी टैक्टाइल बटन्स हैं। अगर मैं आपको आवाज़ सुनाना चाहूँ तो बटन्स की आप सुन सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा टैक्टाइल बटन्स आपको सुनने में आते हैं, काफ़ी बढ़िया बटन्स हैं। बीच में जो है आपको यहाँ पे पावर ऑन ऑफ का बटन देखने को मिलता है। ये जो है वॉल्यूम अप डाउन का है और यहीं से जो है आप गाने को प्रीवियस और नेक्स्ट कर सकते हैं। लेफ्ट साइड में आपको tarbull की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है और यहाँ पे जो है मैंने ब्लू कलर का बाय किया तो यहाँ पे जो है आपको ब्लू कलर देखने को मिल जाता है बीच में। ओवरऑल जो है काफ़ी बढ़िया है। यहाँ पे आपको जो है मैग्नेट्स भी देखने को मिल जाएंगे। और गाइज यहाँ पे जो ये बिल्ड क्वालिटी है ईयरबड्स का, ये यहाँ पे मेटल के हाउसिंग के साथ आता है। काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी है। ओवरऑल यहाँ पे आपको विंग्स वगैरह भी देखने को मिलते हैं ताकि आप जो है यहाँ पे इसे वर्कआउट वगैरह में भी यूज़ कर पाएँ। बाकी मैं जो है इसको जल्दी से पहनता हूँ और आपको बताता हूँ कि कैसे इसकी फिटिंग आती है। ओके, तो मैंने तो इसको पहन लिया। फिटिंग काफ़ी सही आ रही है, बढ़िया फिटिंग आ रही है। ओके, काफ़ी अच्छी फिटिंग आ रही है। तो मैं इसे कह सकता हूँ कि आप जो इसे आराम से जॉगिंग वगैरह पे लेके जा तो सकते हैं। बट गाइज यहाँ पे हल्का सा जो है मुझे वायर का लेंथ जो है थोड़ा सा कम लग रहा है। बाकी यार यहाँ पे वायर का लेंथ अगर थोड़ा सा और ज़्यादा होता तो मज़ा आ जाता। वायर का लेंथ थोड़ा सा कम है क्योंकि आप अगर मैं मुंडी थोड़ा सा स्ट्रेट कर रहा हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं नेक बैंड जो है हवे में आ जा रहा है। जैसे कि आप देख सकते हैं नेक बैंड हवे में आ जा रहा है जैसे कि मैं मुंडी स्ट्रेट रख रहा हूँ। तो ये थोड़ी सी यहाँ पे मुझे ख़राब बात लगी है। बाकी अगर आप जॉगिंग वगैरह करते हैं तो ये जो है खिंच के नीचे गिर सकता है।
ये थोड़ी सी बुरी बात है, वायर थोड़ा सा और लंबा देना चाहिए था। बाकी कनेक्टिविटी की अगर मैं बात करूँ तो गाइस इसमें आपको देखने को मिलता है ब्लूटूथ 5.0। इसको जल्दी से फ़ोन के साथ कनेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे इसको कनेक्ट करने के लिए जो सिंपली आपको पावर ऑन ऑफ के बटन को टैप करके रखना है। पावर ऑन के बटन को यहाँ पे टैप करके रखते हैं। यहाँ पे आपको एक LED indicator देखने को मिल जाएगा, ये आप देख सकते हैं ब्लू कलर का इंडिकेटर है। तो इसको जो है जल्दी से आप कनेक्ट कर लेते हैं फ़ोन के साथ। फ़ोन में जाके आपको सिंपली रिफ्रेश पे टैप करना है। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ आ गया है tarbull vibe 340। यहाँ पे जल्दी से इसको कनेक्ट कर लेता हूँ। ये हो गया है कनेक्ट और आप देख सकते हैं यहाँ पे बैटरी परसेंटेज आपको देखने को मिल रहा है 100%। और यहाँ पे जो है सेटिंग्स में अगर दिखाना चाहूँ तो गाइस यहाँ पे आपको कोई भी हाई ऑडियो क्वालिटी सपोर्ट देखने को नहीं मिलता है, HD audio quality नहीं देखने को मिल रहा। इसका मतलब ये है कि इसमें जो है सिर्फ आपको SBC तक का सपोर्ट देखने को मिलता है। तो गाइस यहाँ पे उसको कनेक्ट तो कर ही लिया, जल्दी से इसमें कुछ गाने वगैरह सुनता हूँ और आपको बताता हूँ इसके साउंड क्वालिटी के बारे में। तो गाइस यहाँ पे जो है मैंने काफ़ी सारे गाने सुने, इसमें काफ़ी बढ़िया साउंड क्वालिटी मैं कहना चाहूँगा। यहाँ पे SBC का कोडेक होने के बाद भी जो है बहुत ही अच्छी साउंड क्वालिटी देखने को मिल जा रही है। यहाँ पे जो है बेस की सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा। बेस जो है यहाँ पे इन्होंने कहा है अमेजॉन के पेज में जो है आपको अल्ट्रा डीप बेस देखने को मिलेगा। तो हाँ गाइस इसमें जो है बेस काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है, बूमी बेस है, डीप है बहुत ज़्यादा बेस। और यहाँ पे जो है आपको 3D sound भी देखने को मिलता है। तो यहाँ पे समझ में आते हैं कि कौन सा इंस्ट्रूमेंट कहाँ बज रहा है। काफ़ी अच्छी क्लैरिटी, छोटे छोटे जो आवाज़ होते हैं, छोटे छोटे जो यहाँ पे डिटेल्स होती हैं वो काफ़ी अच्छे तरीके से सुनाई दे रहे थे। ओवरऑल अकूस्टिक्स भी बहुत ही अच्छे, बहुत ही वार्म है। सबसे अच्छी चीज़ इसकी मैं बताना चाहूँ कि ये जो है बहुत ही ज़्यादा लाउड है। बहुत ही कम लोग यहाँ पे होंगे जो इन लोग जो है इसे 100% वॉल्यूम पे रख के गाना सुनेंगे। बाकी मैंने इसमें 100% रख के सुना है। यहाँ पे आप 100% पर अगर रख के सुनते हैं तो आपके बाजू में अगर कोई खड़ा रहेगा या फिर रूम में आपके साथ जो भी रहेगा उसको जो है यहाँ पे सुनाई देगा कि क्या आप सुन रहे हैं यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे इसका जो साउंड है वो काफ़ी ज़्यादा लाउड है, बहुत ही ज़्यादा लाउड साउंड क्वालिटी और आराम से जो है लीक कर जाता है साउंड आपके कानों से। हालांकि दोस्तों यहाँ पे ईयरबड्स की क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, फिर भी इस प्राइस पॉइंट में इतना ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं करना चाहिए। बाकी यार यहाँ पे जो है साउंड क्वालिटी के मामले में मैं इसको रेटिंग देना चाहूँगा 4.6 आउट ऑफ 5। यहाँ पे SBC का कोडैक होने के बाद भी जो है साउंड क्वालिटी बहुत ही अच्छी आती है। कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स के बारे में बात करूँ तो गाइस इसमें जो है आपको फास्ट चार्जिंग देखने को मिलता है, उसके बारे में हम आगे बात करेंगे बैटरी के सेगमेंट में। यहाँ पे जो है आपको 3D sound देखने को मिलता है। ये 3D sound जो है काफ़ी अच्छे तरीके से वर्क करता है। 1200 रुपये के हिसाब से जो है काफ़ी अच्छा जो है काम कर जाता है। वहीं पे दोस्तों अगर मैं बात करूँ इसमें जो है आपको IPX5 की वाटर प्रूफिंग देखने को मिलती है। साथ में जो है यहाँ पे आपको डुअल कनेक्टिविटी मोड भी देखने को मिलता है, जहाँ पे जो है डुअल कनेक्टिविटी मोड में आप दो फोन्स को कनेक्ट कर सकते हैं या फिर एक लैपटॉप एक फ़ोन को कनेक्ट कर सकते हैं।
तो गाइस ये जो है काफ़ी अच्छी बात है 1200 रुपये के अंडर में। आगे बढ़ते हैं बैटरी लाइफ की तरफ। तो गाइस यहाँ पे जो है tarbull वालों ने जो है क्लेम किया है कि इसमें आपको 30 आवर्स का प्लेबैक टाइम देखने को मिलेगा। बोट के अलावा कोई ब्रांड अगर यहाँ पे ये क्लेम करने वाला है वो मैं ये देख रहा हूँ, इस पे जो है इन्होंने 30 आवर्स का बैटरी बैकअप क्लेम किया है। हालांकि दोस्तों यहाँ पे बैटरी की कैपेसिटी जो है वो नहीं पता है, क्योंकि यहाँ पे tarbull वालों ने कहीं पे भी मेंशन नहीं करा है बैटरी के बारे में। ओवरऑल मैं कहना चाहूँ कि यहाँ पे इन्होंने फास्ट चार्जिंग भी दिया हुआ है, 10 मिनट अगर आप इसे चार्ज करते हैं तो 10 घंटे तक ये जो है प्लेबैक टाइम दे सकता है आपको। ओवरऑल जो है बैटरी बैकअप भी काफ़ी अच्छी लग रही है। हालांकि दोस्तों यहाँ पे बैटरी का क्वांटिटी अगर पता चल जाता तो और मज़ा आता है यहाँ पे।
और यहाँ पे आपको माइक्रो USB का पोर्ट देखने को मिलता है इसको चार्ज करने के लिए। ये बात मुझे यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ख़राब लगी है। हालांकि दोस्तों यहाँ पे 1300 रुपये के अंडर में काफ़ी सारे नेक बैंड्स आते हैं जिनमें जो है आपको USB type C का पोर्ट देखने को मिल जाता है। ये यहाँ पे काफ़ी ख़राब बात लगी है मुझे।
ओवरऑल अगर मैं बैटरी के मामले में इसको रेटिंग देना चाहूँ तो मैं कहूँगा कि 30 घंटे का बैटरी बैकअप 1200 रुपये के अंडर में काफ़ी बड़ी बात है, इसलिए मैं इसको रेटिंग देना चाहूँगा 4.5 आउट ऑफ 5।
तो अभी अभी जो आवाज़ सुन रहे हैं ये रिकॉर्ड हो रहा है tarbull के 340 के माइक्रोफोन से। और गाइस यहाँ पे आप सुनकर के जज कर सकते हैं कि कैसा जो है मेरा नॉइज या फिर मेरा आवाज़ जो है ये कैसे कैप्चर कर रहा है। बाकी यहाँ पे सराउंडिंग जो है मैं यहाँ पे इंडोर सराउंडिंग्स में जो है रिकॉर्ड कर रहा हूँ, पीछे AC on है। तो यहाँ पे आपको सुन के जज करना है कि कितना जो है ये नॉइज कैप्चर कर रहा है, कितना जो है मेरे आवाज़ को अच्छे से कैप्चर कर रहा है। यहाँ पे आपको फैन ऑन करके मैं बताता हूँ कि कितना जो है ये नॉइज कैप्चर कर सकता है अगर आप फैन ऑन रखते हैं तो। अभी जो है मैंने फ़ैन ऑन कर लिया ताकि आपको सुनाई दे कि कितना जो है ये फ़ैन का आवाज़ रिकॉर्ड करता है, कितना जो है ये फ़ैन का आवाज़ कैच करता है, कितना मेरा आवाज़ ये रिकॉर्ड करता है। यहाँ पर आपको सब कुछ सुनना है, कैसा आपको मिल रहा है यहाँ पे मेरा आवाज़ सुनने को, सुन करके आपको जज करना है क्या आप इसे यूज़ कर सकते हैं फ़ैन ऑन करके अपने रूम में या नहीं।
तो ओवरऑल अगर मैं कहना चाहूँ तो गाइज यहाँ पे जो है आपको 1200 रुपये के हिसाब से या फिर 1100 रुपये के हिसाब से काफ़ी एक अच्छा बैटरी बैकअप वाला नेक बैंड, काफ़ी एक अच्छा साउंड क्वालिटी वाला नेक बैंड और बिल्ड क्वालिटी में भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। 1200 रुपये के अंडर में मैं ये कहना चाहूँगा कि ये जो है रिकमेंडेड रहेगा। बट गाइज यहाँ पे इस प्राइस पॉइंट में आपको जो है डीजो का नेक बैंड देखने को मिलता है, साथ में जो है यहाँ पे आपको कभी कभार सेल में जो है रियलमी का भी नेक बैंड देखने को मिलता है। तो यहाँ पे जो है उन सारे नेक बैंड्स के साथ जो है ये उतना टक्कर दे देता है बैटरी बैकअप के मामले में। बाकी सारी चीज़ों में उनको टक्कर नहीं दे पाता क्योंकि उनमें जो है आपको गेमिंग मोड वगैरह देखने को मिलता है, इसमें एज सच कोई भी गेमिंग मोड वगैरह देखने को नहीं मिलता है। तो ये जो है सिर्फ और सिर्फ उन्हीं लोगों के लिए रहेगा जिनको जो है 30 घंटे का बैटरी बैकअप चाहिए और जिनको जो है म्यूज़िक सुनना है, गाने सुनने हैं जिनको, और जिनको फिल्म्स देखने हैं उन्हीं के लिए रहेगा ये, और बिंज वॉच जिनको करना है उनके लिए रहेगा, और जिनको क्लासेस करने हैं ऑनलाइन उनके लिए रहेगा ये। बाकी यहाँ पे गेमर्स लोगों के लिए ये बिल्कुल भी रिकमेंडेड नहीं रहेगा 1300 या 1500 रुपये के अंडर में। इतना ही था इस वीडियो में। अगर आपको ये नेक बैंड बाय करना है नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। बाकी यार इसको मैं ओवरऑल रेटिंग अगर देना चाहूँ तो मैं इसे देना चाहूँगा 4.6 आउट ऑफ 5।
इस प्राइस के हिसाब से जो जो इन्होंने क्लेम करा है बहुत ही अच्छे तरीके से ये वर्क कर जाता है। इतना था इस वीडियो में, आपका इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। और गाइज यहाँ पे जो है इसका जो दूसरा मॉडल है उसका भी यहाँ पे मैं अनबॉक्सिंग लेके आने वाला हूँ, उसका भी आपको यहाँ पे आई बटन में देखने को मिल जाएगा वीडियो, जब भी वो वीडियो आ जाता है। इतना था इस वीडियो में, आपका इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम और आपका दिन शुभ रहे।